आज शनिवार है और इस दिन रिम्स में Lalu Yadav को बाकी लोगों से मिलने की इजाज़त मिलती है। अब Lok sabha चुनाव नज़दीक है, लगभग तीन महीने का वक्त शेष है, तो जाहिर सी बात है कि राजनीतिक गहमागहमियां भी तेज़ हो रही हैं। 10 दिसंबर वो दिन है जिस दिन यूपीए बैठक करने वाली है अपने नेताओं के साथ। इसमें जो बिहार के भी बड़े नेता हैं वो भी शामिल हो रहे हैं, तेजस्वी भी रहेंगे, जीतन राम मांझी रहेंगे, Sharad Yadav भी शामिल हो सकते हैं। और इसी को लेकर आज Sharad Yadav Ranchi रिम्स में जा रहे हैं Lalu Prasad Yadav से मुलाकात करने। इस मुलाकात को बेहद ही अहम इसलिए माना जा रहा है क्योंकि कुछ ही दिनों पहले Sharad Yadav ने Upendra Kushwaha से भी मुलाकात की थी, Upendra Kushwaha से उनकी बात हुई थी और कई सारी तरह की खबरें सामने आई कि हो सकता है कि दोनों पार्टियां एक साथ मिल जाएं या किसी एक पार्टी का दूसरी में विलय हो जाए। लेकिन Upendra Kushwaha को लेकर भी जो असमंजस की स्थिति बनी हुई है उस पर भी Lalu Yadav से बात करने के बाद बहुत सारी बातें साफ हो सकती हैं। इसी को लेकर आज रांची रिम्स में Sharad Yadav पहुंच रहे हैं Lalu Yadav से मिलने। इसके साथ ही साथ जो 10 दिसंबर को यूपीए की बैठक है उसमें 2019 चुनाव को लेकर एक रणनीति भी तैयार होनी है, जिसको लेकर के Lalu Yadav तो खुद नहीं शामिल हो पा रहे हैं मगर अपना प्रतिनिधित्व करेंगे और जो आइडियाज़ हैं, जो उनका एक्सपीरियंस है, जो बिहार को लेकर उनकी स्ट्रैटेजी है, उसको उस मीटिंग तक ज़रूर पहुंचाएंगे, ज़रूर पहुंचाने का प्रयास करेंगे। मीटिंग में मुद्दा शुरू होने वाली सत्र का है। सत्र से पहले किस तरह से विपक्ष Lok sabha में अपनी बात को उठाए और इसमें Lalu Prasad Yadav जो कि बिहार में महागठबंधन के सबसे बड़े चेहरे हैं, उनकी भूमिका बहुत अहम हो जाती है। खुद शामिल नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि वो रिम्स में एडमिट है, प्लस कि वो आ, सांसद हैं भी नहीं, लेकिन उनके विचारों को शामिल करने का अलग-अलग माध्यम Lok sabha के भीतर है और उन्हीं के थ्रू वो अपनी बातों को रखेंगे। साथ ही साथ जो 10 तारीख वाली मीटिंग है उसमें भी बिहार महागठबंधन से जुड़े मुद्दों को लेकर के Lalu Yadav की बात वहां तक पहुंचाने में तेजस्वी यादव काम आएंगे, जीतन राम मांझी हैं, Sharad Yadav भी हैं। और इसी को लेकर जो तमाम मंथन है, जो भी बिहार में लेकर सीटों के बंटवारे को भी बात होनी है, वो Lalu Yadav से अब Sharad Yadav करेंगे। Upendra Kushwaha के सुलह की भी बात होगी। तो दो चीजें इस बैठक के बाद, इस मीटिंग के बाद सामने आ सकती हैं। एक तो Upendra Kushwaha का क्या स्टैंड होने वाला है, दूसरा कि यूपीए में जो मीटिंग है उसके बाद बिहार में सीट शेयरिंग को लेकर और गठबंधन को लेकर क्या समीकरण और फॉर्मूला अपनाया जाएगा। इस बात में कोई दो मत नहीं है कि बिहार में महागठबंधन के भीतर सबसे बड़ा नाम Lalu Prasad Yadav का है। राजद सबसे बड़ी पार्टी है, Lalu Prasad Yadav उसके सुप्रीमो है। हालांकि उनके गैर मौजूदगी में तेजस्वी यादव इस काम को संभाल रहे हैं, मगर गाइडेंस Lalu Prasad Yadav का ही रहता है। और अब आज शनिवार को Sharad Yadav उनसे मिलने वाले हैं। इस मुलाकात के बाद जो भी तमाम अपडेट्स होंगे वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।